LethalRex Gaming. तो बंटाई लोग कैसे हो? Welcome once again to LethalRex Gaming. तो गाइस हमने ऑलरेडी दो video लाया था Gameloop के रिगार्डिंग कि Gameloop में कैसे जो download एरर से जो भी ग्लिचेस है उसको कैसे Fix करना है। इसके बावजूद भी अभी भी कुछ बंदों को आप में से दिक्कतें हो रही है, वो नहीं कर पा रहे Gameloop को download, और Gameloop हो जाता है तो PUBG Mobile download नहीं हो रहा है, एरर आ रहा है, लॉगिन एरर आ रहा है। तो इसलिए मैं एक फाइनल video ला रहा हूँ Gameloop के एरर को Fix करने के रिगार्डिंग, स्टेप बाय स्टेप एक एक प्रोसेस पूरा बताऊंगा आप लोगों को कि कैसे क्या करना है। ओके, तो बने रहिए हमारे साथ video के एंड तक और ध्यान से देखिए पूरे video को, तभी फिर आपको समझ में आएगा। और गाइज हाँ, अगर ये video आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ यार शेयर कर देना video को एंड Like कर देना। और अगर ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट्स, नए नए गेम्स बकचोदी भरी स्ट्रीम आपको देखते रहने हैं तो जुड़िए हमारे साथ, लाल वाले बटन को दबाइए, अभी के अभी सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। गाइस सबसे पहले तो आपको चेक करना है कि आपका जो एंटीवायरस Install किया हुआ है, आपका कोई एंटीवायरस है कि नहीं। क्विक हिल भी हो सकता है, नॉर्टन भी हो सकता है, एवीजी भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो उसके अंदर सेटिंग्स में जाके internet protection, internet firewall, web and email, तो ऐसा कोई भी अगर ऑप्शन आपको मिलता है आपको सिंपली उस पर जाना है और उसको अगर एनेबल्ड है तो डिसेबल्ड कर देना है और फिर download करने का ट्राई करना है Gameloop को एंड then Gameloop के अंदर PUBG Mobile को। अगर हो जाता है तो सही बात है, अगर नहीं होता है तो एक बार उनके साथ साथ पूरे एंटीवायरस को भी बंद करके एक बार ट्राई करना है। और साथ ही साथ एक बार आपको विंडोज सिक्योरिटी, विंडोज सिक्योरिटी में आपको मिल जाएगा app and browser control and firewall and network protection, इसको भी आपको ना मतलब बंद कर देना है। Firewall क्लिक करना है, then of कर देना है। ओके, तो ये सारा जो आपने कर लिया, फिर आपको ट्राई करना है। अगर फिर भी नहीं होता है, अगर फिर भी नहीं होता है गाइस, तो आपको नेक्स्ट स्टेप पे जाना है। सबसे पहले हमें क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप में नेक्स्ट पॉइंट जो हमारा है कि अपने DNS Server को चेंज कर देना है। तो आपको कुछ नहीं, सिंपली जाना है सर्च पे, आपको लिखना है नेटवर्क, आपको जाना है नेटवर्क स्टेटस में। नेटवर्क स्टेटस में जाने के बाद आपको जाना है network and sharing centre. Network and sharing centre में जाने के बाद आपको अपना जो भी आपका कनेक्शन है, ईथरनेट वाईफाई है, इसको खोलना है। खोलने के बाद प्रॉपर्टीज़ में जाना है। प्रॉपर्टीज़ में जाने के बाद I P V four को डबल क्लिक करना है। यहाँ आपका obtain DNS server address automatically होगा, इससे आपको इसमें स्विच करना है। और यहाँ गूगल का जो DNS है यानी कि eight point eight point eight point eight और नीचे आके eight point eight point four point four इसे दे देना है, ओके कर देना है, फिर से ओके कर देना है, क्लोज कर देना है। तो गाइज इससे आपका DNS जो है वो गूगल का हो जाएगा। और इसके बाद फिर से आपको ट्राई करना है gameloop.fun से Gameloop को download करने का। अगर ये होता है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं होता है तो अब आपको VPN use करना है download करके। VPN तो ऐसे भी आपको यूज़ करना है, तो आपको मैं सजेस्ट करूँगा कि आप प्रोटोन VPN use करो। मैंने अपने पिछले वीडियोज़ में दिखाया हुआ है इसको कैसे download करके Install करना है, या फिर आप टच VPN भी यूज़ कर सकते हो, जो कि आपको मिल जाएगा विंडोज़ माइक्रोसॉफ्ट स्टोर में।
ये गाइस जो उंगली वाला दिखा रहा है, उंगली वाला टच वीपीएन, इसको आपको डाउनलोड करके Install कर लेना है। फिर इनमें से प्रोटोन वीपीएन या टच वीपीएन में से किसी में भी आपको उसको ओपन करके उसमें से यूएस सर्वर को कनेक्ट कर लेना है। फिर डाउनलोड करना है gameloop.fun से गेमलूप। अगर हो जाता है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं होता है तो फिर आपको नेक्स्ट हमारा जो पॉइंट है उसको ट्राई करना है। आपने क्या क्या कर लिया ध्यान देना, आपने एंटीवायरस को ऑफ कर लिया, यानी कि एंटीवायरस में जो Internet Protection इंटरनेट Firewall था उसको ऑफ कर लिया। आपने विंडोज़ Firewall के अंदर जाके विंडोज़ का जो Internet Protection Firewall था एंड विंडोज़ सिक्योरिटी था उसको भी ऑफ कर लिया। आपने अपना DNS Server भी चेंज कर लिया, आपने अपना वीपीएन भी लगा दिया है, यानी कि प्रोटोन वीपीएन या टच वीपीएन में आपने यूएस सर्वर से कनेक्ट भी कर लिया है। इतना आपने कर लिया, अब भी आपका गेम लूप Install नहीं हो रहा है या फिर PUBG mobile Install या लॉगिन नहीं हो रहा है, तो फिर आप क्या करोगे? तो फिर आपको मूव इन करना है हमारे नेक्स्ट स्टेप में। अब नेक्स्ट स्टेप हमारा क्या है, ध्यान से देखना दोस्तों। आपको सर्च में जाना है, यहाँ सी एम डी टाइप करना है, करने के बाद आपको राइट क्लिक करना है, रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करना है, और ये आता है तो आपको यस करना है। आपको यहाँ सिंपली कुछ नहीं करना है, आपको टाइप करना है net S H net N E T S H W I N S O C K R R E A C T, इतना लिख के आपको एंटर मार देना है। ये मैं दे दूंगा अपने डिस्क्रिप्शन में। तो ये हो जाएगा successfully reset the Winsock catalogue, you must restart the computer in order to complete the reset. इतना आ गया तो अब आपको सिंपली बंद कर लेना है सारा कुछ, अपने कंप्यूटर को रीस्टार्ट करना है। <clears throat> रीस्टार्ट करके आपको दोबारा वीपीएन से कनेक्ट करना है और करने के बाद फिर से गेम लूप डाउनलोड करके Install करने का ट्राई करना है, एंड PUBG mobile Install करने का ट्राई करना है, आपका जहां भी रुका हुआ है, ओके, ये करना है। तो गाइज अगर इतना कुछ करने के बाद भी आपका नहीं होता है तो हमारे पास एक फाइनल सॉल्यूशन है, उसको आपको ट्राई करना है। ध्यान रखना गाइज, आपने काफ़ी कुछ ट्राई कर लिया, आपने डीएनएस भी चेंज कर दिया, एंटीवायरस भी बंद कर दिया, वीपीएन भी लगा लिया, विनसॉक भी अपडेट रीसेट कर लिया है, फिर भी आपका नहीं हो रहा है। इसका मतलब भाई आपके कंप्यूटर में ही किसी ने छेड़खानी की है। अब वो आपका आईएसपी हो सकता है या फिर कोई एंटीवायरस प्रोग्राम है जिसने छेड़खानी की है। तो इसके लिए जो फाइनल सॉल्यूशन है, जो वर्क करना ही चाहिए, अगर इतना कुछ नहीं करता है, अगर आप सही से कर रहे हो तो वो फाइनल सॉल्यूशन वर्क करेगा ही। तो वो क्या है, वो ध्यान से देखना गाइस, ध्यान से देखना। आपको नोटपैड को खोलना है, N O T E P A D search करना है सर्च बार पर, लेकिन नोटपैड को आपको ऐसे ही नहीं खोलना है, इसको एडमिनिस्ट्रेटर राइट के साथ खोलना है। तो कैसे करोगे, पहले नोटपैड टाइप कर लो, फिर यहाँ नोटपैड दिखाएगा, इस पे आप राइट क्लिक करो एंड then आप करो रन एज एडमिनिस्ट्रेटर। ये करना काफ़ी ज़रूरी है, ये करना काफ़ी ज़रूरी है, तो रन एज एडमिनिस्ट्रेटर ही करना, वरना नहीं होगा। ये ऐसा आता है, आपको यस कर देना है। अब आपने ये कर दिया है तो आपका ये एक नया एक नोटपैड का खुल जाएगा फाइल, लेकिन आपको यहाँ कुछ लिखना नहीं है, आपको एक फाइल ओपन करना है। आप क्या ओपन करोगे, आपको सी में जाना है, फिर आपको विंडोज़ में जाना है, फिर आपको सिस्टम 32 में जाना है।
फिर आपको ड्राइवर्स में जाना है, ड्राइवर्स के अंदर जाना है, फिर आपको ETC के अंदर जाना है, फिर यहाँ जो टेक्स्ट डॉक्यूमेंट का लिखा हुआ है ना, इसको इसके ऊपर क्लिक करना है, ऑल फाइल्स करना है। फिर यहाँ आपको काफ़ी सारे फाइल्स दिख जाएंगे। यहाँ से आपको ध्यान रखना, जो पहला वाला फाइल है होस्ट HOSTS, यहाँ दो होस्ट रहेंगे, लेकिन एक के टाइप में देखना फाइल है और दूसरे के टाइप में देखना कैलेंडर है। तो जिसके टाइप में फाइल दिखा रहा है उस फाइल को आपको क्लिक करके ओपन करना है। जैसे ही आप ये होस्ट फाइल को ओपन करोगे आपको यहाँ बहुत सारा कुछ नीचे लिखा हुआ दिख जाएगा। आपको बहुत कुछ हो सकता है इसमें, बहुत कुछ हो सकता है, लेकिन ध्यान देना गाइस, ये कोई भी आपके किसी भी काम का नहीं है। यही जो यहाँ सारा आपका लिखा हुआ रहेगा वही सारी चीज़ें आपकी ब्लॉक कर रही है गेम लूप के सर्वर से एंड PUBG मोबाइल के सर्वर से आपके कनेक्शन को। तो आपको करना क्या है, आपको सिंपली कुछ नहीं करना है, ऊपर के दो तीन लाइन छोड़ देने हैं। जैसे ये जो लिखा हुआ है ना 127.0.0 लोकल होस्ट, लेकिन ध्यान देना इसके आगे हैश लगा हुआ रहना चाहिए, अगर नहीं है तो हैश लगा देना इसके आगे। आपको आंख बंद करके यहाँ से सिलेक्ट मारना और नीचे जितना दूर चला जाता है, जितना भी दूर चला जाता है, इसको पूरा नीचे तक सिलेक्ट कर देना है। आपको पूरा का पूरा नीचे का जितना भी कचरा है आपके वहाँ बहुत सारा रहेगा, मुझे पता है बहुत सारा रहेगा, अगर नहीं होता है तो अच्छी बात है, लेकिन अगर होता है जितना भी कचरा है आपको पूरा डिलीट कर देना है। और डिलीट करने के बाद फाइल करके आपको सेव कर देना है। और सेव जैसे ही कर दोगे आपको एक बार फिर से VPN को ओपन करके यूएस के सर्वर से कनेक्ट होके gameloop.fun के वेबसाइट से गेमलूप को download करना है और फिर PUBG को download करना है। अगर हो जाता है तो अच्छी बात है, नहीं तो फिर से एक बार अपने पीसी को रीस्टार्ट करके ट्राई करना है। होपफुली आपका सारा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा गाइज, सारा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद PUBG मोबाइल इंस्टॉल हो जाएगा। उसके बाद आपको जैसे नॉर्मली करते हो आपको PUBG मोबाइल में लॉगिन कर लेना है। और लॉगिन करने के बाद एक बार PUBG मोबाइल स्टार्ट हो जाता है, अपडेट्स वगैरह हो जाता है, तो आपको फिर VPN डिस्कनेक्ट कर देना है। तो गाइज अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, अगर आपका प्रॉब्लम फिक्स हो गया है यार, क्या करना है, आपको लाइक कर देना है और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना अपने दोस्तों के बीच में। और हाँ गाइज, अगर ऐसे वीडियोस आपको आगे भी देखते रहने हैं और इंटरेस्टिंग अपडेट्स देखने हैं, बकचोदी भरे कंटेंट, इंटरेस्टिंग कंटेंट देखने हैं, तो यार लाल वाला सब्सक्राइब बटन को अभी के अभी जाके दबाओ और बने रहो हमारे साथ, फैमिली का हिस्सा बनो। तो गाइस इसी के साथ एंड करते हैं इस वीडियो को, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye, love you guys.